हाय फ्रेंड्स, नमस्ते। आज मैं अपने इस एपिसोड में एक ऐसी चीज़ लेके आई हूँ आप सभी के लिए। उस एक चीज़ का इस्तेमाल कर हम अपने स्किन पे ग्लो भी ला सकते हैं और बाल लंबे भी कर सकते हैं। क्योंकि मेरे काफ़ी सारे व्यूअर्स ने मुझे ये कहा था कि आप एक Hair Grow पे एक प्रोडक्ट लाइए, Hair Grow के ऊपर ऐसी कोई रेमेडी बताइए जिससे बाल भी ग्रो करें और स्किन भी ग्लो करे। तो आज मैं एक ऐसी ही चीज़ लाई हूँ, लेकिन वो क्या चीज़ है इसे बताने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप मेरा चैनल पहले सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को टच कर लें, फिर मैं आपको ये आराम से बताती हूँ। अगर आपने बेल आइकन टच कर लिया और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि वो चीज़ क्या है। वो चीज़ है अंडे। अंडे का इस्तेमाल कर ना हम सिर्फ अपने बालों को लंबा कर सकते हैं बल्कि अपनी स्किन को भी ग्लो कर सकते हैं और अपनी स्किन को टाइट बना सकते हैं, जवान बना सकते हैं, ताकि आप दस साल बीस साल जवान दिखे। तो इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना। किस तरीके से हमें इस अंडे का यूज़ करना है ताकि हम अपने स्किन को ग्लो कर सके, टाइट बना सके। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले एक चाकू या चम्मच से एक अंडे को तोड़ना है। इस तरीके से अंडे को तोड़ लीजिए और फिर इसकी जो जर्दी है यानी एग योक, ये येलो वाला पार्ट है, इसे आप दूसरे बाउल में रख लीजिए क्योंकि इसकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी। हमें सिर्फ इसका वाइट वाला पोर्शन चाहिए जिसे हम एग वाइट कहते हैं। तो आपने देखा मैंने किस तरीके से चम्मच की हेल्प से इसे अलग कर लिया है ताकि सिर्फ मुझे सिर्फ ये वाइट वाला पोर्शन मिल जाए। अब आपने जब इसे अलग कर ही लिया है नियर अबाउट, तो आप इसे किसी स्टिरर की हेल्प से, जैसे ग्लास रोड हो गया, चम्मच, इसकी हेल्प से इसे फेंट ले, मिला ले, अच्छे से मिक्स कर ले इस तरीके से। और इसे मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ी सी हनी ऐड कर दें, नियर अबाउट टू टेबलस्पून यानी दो चम्मच शहद इस तरीके से। और इसे भी एक बार फिर से मिक्स कर ले, हिला ले, स्टिर कर ले।
हिलाने के बाद फ्रेंड्स ये इस तरह का कुछ दिखाई देगा। इसे हम एग वाइट फेस मास्क कहते हैं। एग वाइट का ये फ़ायदा है, एग एक ऐसा सोर्स है जिसमें कंप्लीट प्रोटीन आपको मिल जाता है। जो नॉन वेजिटेरियंस होते हैं, आपने देखा होगा उस, उनकी स्किन हमेशा ही टाइट होती है, हमेशा उनके बाल काले होते हैं। खासकर बंगाली, बिहारी ऐसे लोग आपको काफ़ी मिलेंगे जिनकी जो स्किन भी टाइट होती है बुढ़ापे तक और बाल भी जल्दी सफ़ेद नहीं पड़ते। तो उनके पीछे का भी यही राज है कि वो क्या खाते हैं, अंडे। अंडे एक ऐसा सोर्स है जिसमें हर तरह का प्रोटीन मिल जाता है, चाहे वो बालों में पाया जाने वाला कैरेटिन प्रोटीन हो या त्वचा में पाने पाया जाने वाला कोलेजन प्रोटीन, ये सभी प्रोटीन्स इसमें मिल जाएंगे। कुछ एक प्रोटीन हमारा शरीर बना लेता है और कुछ एक प्रोटीन हमारा शरीर नहीं बना पाता। जो हमारा शरीर नहीं बना पाता उस प्रोटीन को पाने के लिए हम अलग अलग सोर्सेज का, जैसे दालें, दालों में कोई प्रोटीन होता है, किसी चावल, राइस, इन सब में अलग अलग तरह के होते हैं, तो हर प्रोटीन नहीं मिलता। लेकिन अंडा, मीट, मछली ये ऐसी चीज़ें हैं जिनमें कंप्लीट प्रोटीन मिल जाता है, सभी तरह का प्रोटीन। तो जो नॉन वेजिटेरियंस लोग हैं वो तो अंडा, मीट, मछली खा लेते हैं तो उनको ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन जो वेजिटेरियंस हैं उनके लिए क्या सोल्यूशन है? वो खा नहीं सकते, लेकिन कम से कम इस एग को लगा तो सकते हैं बालों और अपने फेस पे, इन दोनों जगह पे लगा के कम से कम इसका फ़ायदा तो उठा सकते हैं। तो ये सिर्फ मैं उन वेजिटेरियन भाई बहनों के लिए लेके आई हूँ जो अंडा खा तो नहीं सकते, लेकिन इसका लगा के फ़ायदा ज़रूर उठा सकते हैं। तो देख लिया आपने कि कैसे मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब ये कुछ ऐसा दिखने लग गया। अब चलिए मैं इसे लगाना स्टार्ट करती हूँ। लगाने के लिए आपके पास मेहंदी वाली ब्रश हो या ब्यूटी ब्रश आते हैं जिससे आप ब्लेंड करते हो, मेकअप लगाते हो ना चेहरे को, वो वाला ब्रश हो, वो भी चल जाएगा। नहीं तो आपके पास अगर ग्लव्स हैं, मेडिकल स्टोर से दस बीस रुपए के ग्लव्स आते हैं, उनसे भी लगा सकते हो। तो इस तरीके से आपको स्लोली स्लोली अपने पूरे फेस पे ये लगाना है। और इसे लगाने के बाद आपको इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए यूं ही छोड़ देना है। ये एग वाइट फेस मास्क है फ्रेंड्स। एग में क्या प्रेजेंट होता है जो आपके स्किन को टाइट बनाता है, ग्लो करता है और साथ ही साथ पिंपल यानी एक्नेस इनसे भी बचाता है और ऑयल भी कंट्रोल करता है। आपकी त्वचा का ऑयल है, जिसके ऑयली स्किन है ना, उसको ये ज़रूर लगाना चाहिए। ये ऑयल को कंट्रोल करता है, फेस के अंदर ऑयल बैलेंस करता है। इसके अंदर विटामिन ई, ए और बी तीनों पाए जाते हैं और बहुत सारे, वैसे तो इसमें सभी विटामिन थोड़ी मात्रा में पाए जाते हैं और मिनरल्स भी, और इसमें कैल्शियम, जिंक, पोटेशियम, मैंगनीज सब होता है। तो खासकर इसमें जो विटामिन ए है ना, वो क्या करता है, आपकी डेड स्किन लेयर को हटाएगा, ताकि आपकी त्वचा एक्सफोलिएट हो, आपके पोर्स को छोटा करेगा। जो गड्ढे दिखते हैं ना आपके चेहरे पे कहीं कहीं, उन पोर्स को छोटा कर देगा, ऑयल हट हटा देगा और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा। इससे आपकी त्वचा क्या दिखेगी? Moisturise and glow and tight. सबसे ज़्यादा ये लटकती हुई त्वचा को टाइट बना देगा। सेम इसी तरीके से अब आपको क्या करना है, ऐसे ही एक अंडा तोड़ना है, जैसे मैंने तोड़ा है। एक अंडा लें, उसका वाइट वाला पोर्शन अलग कर लें एक बाउल में और उसको सेम इसी तरीके से ब्रश की हेल्प से, उसमें आपको हनी नहीं मिक्स करना। हनी तो मैंने सिर्फ इसलिए मिक्स किया है कि हनी भी एक तरह से मॉइस्चराइज करता है और ग्लो के लिए होता है। अगर विदाउट हनी भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये सिर्फ आपकी सैगी त्वचा, जिसे कहते हैं ना लटकती हुई रिंकल फ्री त्वचा जो होती है, रिंकल वाली, उसको रिंकल फ्री बनाता है। अब आप दूसरा क्या करोगे कि ये एग वाइट वाला जो पोर्शन है इसको आप अपने बालों पे भी लगा सकते हो और बालों पे सेम तरीके से लगाना है जैसे आपने मैंने अपने फेस पे लगाया है, और उसे लगा के आधे घंटे तक छोड़ देना है। और ये काम कब करना है? नहाने से पहले। और उसके बाद आधे घंटे बाद बालों को ठंडे पानी से धो लेना है, ठीक है, और उसे टॉवल से पोंछ लेना और कम से कम ऐसा हफ्ते में दो बार करना है। ऐसा करने से ये आपकी जड़ों को, जो एग वाइट है, ये आपकी जड़ों को डीप मॉइस्चराइज करेगा, डैंड्रफ हटाएगा और आपकी बालों को बढ़ाएगा, उसकी हाइट को बढ़ाएगा। जैसे प्रोटीन तो आपको पता ही है हाइट बढ़ाने के लिए होता है, वैसे ही इसमें पाया जाने वाला कैरेटिन प्रोटीन वो बालों की लंबाई बढ़ाता है और बालों की थिकनेस को बढ़ाता है, यानी मोटाई बढ़ाता है। यानी अगर आपकी पतली चोटी इतनी है तो इतनी मोटी हो जाएगी। और आपका बालों का वॉल्यूम, जो आपके बाल पतले दिख रहे हैं, इतने दिख रहे हैं, वो इतने फ्लफी से और बड़े बड़े पफी साइज दिखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था मेरा आज का टॉपिक कि कैसे हम अंडे से दो काम एक साथ, एक पंथ ते दो काज कर सकते हैं। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा, मेरी बातें अच्छी लगी हैं, तो प्लीज़ कमेंट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और मुझे बताइए कि मैं कहाँ गलत हूँ, कहाँ सही हूँ। अगर कोई सजेशन है वो भी दीजिए। ऐसे ही मैं अच्छे वीडियोस आपके लिए लाती रहूँगी अपने नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you.